हालो फ्राइंट्स में राहुल आपका गाड़नर दोस्त मेरे चैनल थे हैपी गाड़निंग लाइसनाव सभी का बहुत बहुत सवकत है और सभी को सबसे पहले सुबह की गुड मॉर्निंग क्योंकि मेरे याप पर बहुत ही सुहानी सुबह हो रही है बहुत ही खूबसूरत क् जापुर में पूरी रात कल बारिश हुई है तो उसकारण बहुत ही अच्छा सुहाना मौसम हो रहा है तो मैंने सोचा आपको बारिश के बाद का जो मेरे टैर्रिस गार्डन का नजार आए वह मैं तो आपको दिखा देता हूँ तो मेरे घर से देखी जो पहार जो दिखते हैं जैसे हमारे हिमाचल मनाली में देखता है तो कुछ मुझे उस तरीके काई मेरे घर से नजारे देखने मिल जाते ہیں अकथर तो देख सकते हैं आप ये देखिए बारिश के बाद बिलकूल नहने के बाद बिलकुल इनकी जो पत्तिया ही अखरी हो रही हैं कि बिल्कुल फ्रेशनेस इन सभी पॉदों को मैंने इधर रखे हुए थे क्योंकि इधर मैंने यह नेट रगा रखा है तो इस प्लास्टिक का है जिससे पानी गेट पे नहीं आये मेरे तो मैंने इन सभी को रात को बाहर इधर रख दिया था ताकि इन पे थोड़ा पानी पारिश का लग सके कुछ मेरे खाली गमले रखे हुए हैं अब गार्डनिंग करते हैं तो वही सामान इधर उदर फैला हुआ अकसर मिल जाता है शट पे यह देखिए अब यह मेरा देखे ड्रेस अना का सौंग ओफ इंडिया कितने अच्छे हो रहे हैं सबी पलकुल ग्रीन ग्रीन पर बारिशों में थोड़ा यह है कि जो हमारे फ्लावर प्लांट होते हैं वह थोड़े से फ्लावर्स जो होते हैं उनके देखिए खराब हो जाते हैं पानी स अब देखे मेरे गुलाब के बहुत सारे आरे थे कल और आज देखे सब जुक जुके हैं पानी के वजन से यह देखिए यह मेरी कनेर में भी देखिए औलेंडर जो मेरे डाफ वराइटी है इसमें भी सारे फ्लावर्स जुक जुक हैं यह देखिए तो आज टाइम मिलेगा तो कुछ देखिए, आज वीडियो जरूर बनाएंगे, यह देखिए, सब, यह मेरे नीम के प्लांटे जो मैंने सीट से ग्रो कर रहे थे, यह मेरे हिबेकस, यह देखिए, अभी एक रोठोन मनरसी से लाया था, मैंने इसको अभी रिपॉर्ट नहीं क तो आज टाइम मिलेगा तो इनको जरूर करेंगे और आपको दिखाएंगे, यह मेरे रैफिस पाम, जो मैंने कुछ दिन पहले इनको पॉर्ट में लगाया था, जो मैंने अर्सी से लेकिया था, बाकी मेरे वो नीचे बालकनी में रखे हुए हैं, यह मेरे हैंगिंग प्ला और आने वाले कुछी दिनों में आपके साथ शेयर जरूर करेंगे, तो चलिए, मिलते हैं आप से अगले वीडियो में, थैंक यू